आप लोगों ने ये वाली वाश्रिंग मसीन तो ऑनलाइन काफी बढ़ देखा होगा ये है एलजी का 8.5 केजी का वाश्रिंग मसीन जो की ऑनलाइन आपको 15 से 16,000 के बीच में मिल जाता है काफी बढ़िया है एक साल हो गया मेरे को इसको यूज करे हुए अभी मैं आपको ये दिखाता हूँ ये जो कपड़ा है आपके सामने है ठीक है बिल्कुल साफ है मलब साफ क्या मलब दुलने लायक है तो मैं इसी से इसके जो दस्ट है उसको साफ करूंगा ठीक है और आप द से इंडे हम लोग कपड़े धुलते हैं अभी देखिए इसमें ये है उपन होके पूरा अलग भी हो जाता है हम इसको अलग रखते है और लेडी मैंने कपड़ा डाल रखता है तो आपको बता देता हूँ इसमें पहले कि आफ कर देता हूँ इसमें इस पाइप को आपको न बड़ाओ और इधर की तरफ है और इसको वापिस से मैंने पानी में डाल दिया सर्वेक्सल और पानी स्टार्टिक में ही दे देना है और इसको घुमा देना है और जब आप घुमाएं तो याद रखिए सर्वेक्सल देने के बाद आपको स्ट्रॉंग पे क्लिक करके सेट करना है और यहाँ पर सर्वेक्सल और पानी स्टार्ट कर देना है ठीक है डालना जितना आपको जबरत उतना सर्वेक्सल डालना है बाकी तो आप करी लोगे ठीक है समझदार होंगे तो आपको पता होगा इतना क्या पानी में डालना चाहिए चाहत वगेरा और उसके बाद इसको घुमा दीक है यह पानी आपको जितने लेवल तक चाहिए हमारा ओलेडी पानी का हो चुका है जो हमने अगर हाइन तक चाहिए थो हाइपर रखना है मीडियप्स यह कपड़ इसमें घूम रहा है फ्रित इसकीषात बात यह है कि इसको तो मैंने मिडिया त्ठीक है यह ओफ पैस हरोसा कर दिया है निक है तक फाग्र दाछिश कॉपड़े को hmm तक इतना करने के बाद माली जा आपका कपड़ा पांच मिनिट तक आपने सूक ने दिया या फोड़ा जैसी पास आ जाएगा तो यह बजर चालू कर देगा कि आपका कपड़ा धुल चुका है अब आप इसको रेडी कर सकते हैं इसमें ड्रायर में डालने के लिए तो जो मैं साउंड की बात कर रहा था वो इसी साउंड की बात कर रहा था इसको फिर आमको बस साउंड से हटा देना है ठीक है जीरो पर कर देंगे ओफ पर यह साउंड हट जाएगा अब यहाँ पर जो कपड़ा है इसको उठा के हमें यहाँ पर डालना होता है लेकिन मैंने कपड़े आप इसमें 8 kg तक ही डाल सकते हैं जो कि इनका लोट के साथ से कहा जाता है लेकिन 19-20 हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है यह रोटेटरी मोटर जो आज समाल लेता है यहां आप अच्छे से डालिंग बाद एक चीज का नोटिस रखे कि यह जो है बिल्कुल सीधा होन होना चाहिए मतलब आप जो अंदर की तरफ रखो तो बिल्कुल फ्लैट होना चाहिए अब इसको आपको बंद करना होता है ठीक है और ध्यान रखके इसको और बंद नहीं करेंगा तो और नहीं होगा यह गूमेगा नहीं अब हमें पानी का जो सिस्टम है इधर की तरफ कर बंद करना है और यह वाला दस मिनट के लिए मैं गुमा देना है तो यह जैसी चालू हो जाएगा आप देख सकते हैं यहां से आना शुरू हो जाएगा जो सरफ पेक्सल का पानी है वो अजब तक निकल आया तब तक आपको पानी चालू रखना है और जैसी सरफ एक्सल का पानी आना खतम हो जाए आपको बंद कर देना है नल और फिर से दस मिनट या पांच मिनट आपके एसाब से जितना हो सके आपको टाइनिंग के एसाब से लग सकते हैं और सूख जाएगा तो आप इसको डारेक्ट कपड़ा वहां पर दे सकते हैं जैसा कि आप देख सकते है कि हमारा जो पानी है अब तोड़ा लगबग लगबग साफ पानी लगा है हम इसको बंद कर देंगे और यह जो पानी का साउंड ता वो भी बंद हो जाएगा ठीक है उसके बाद इसको हम आठ मिनिट पे सेट है तो आटोमेटिक आठ में ही सेट रहने देते हैं कुछ करेंगे नहीं चेड़ेंगे नहीं और एक चीज का याद रखे यह वास और रिंस जो अप्चन है इसी पर सेट रहना चीज जो कपड़े वगएरा दो रहे हो क्यों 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 क्लिक कर देंगा तो यहां का जो पानी हो ड्रेन हो जाएगा और आपका पूरा पानी चला जाएगा व अच्छी चीजे देखिए वो भी इस वीडियो में पूरा बताऊंगा तो फाइनली आप मेरा जो ड्रायर वाला काम था वो हो चुका है और इसमें एक बात है कि यह आवाज नहीं करता है जैसी यह साउंड करता है यह बजर नहीं देता है ठीक है तो यह जब आफ होता है त कपड़ा ठीक है तो मैं इसको यहां रख सकता हूं क्योंकि मेरा जो फर्स यह काफी साफ है यह कहती है यह इतने सारे कपड़े मैंने डाले थे अभी देख यह यह इतना सारा मैंने कपड़े डाले है इसमें हलके फुलके वाले जो जैकेट होते है वो भी साफ हो जाते ठीक अभी मैंने एक चीज़ नहीं दिखाया था, मैंने जब वीडियो पॉस किया था, तो मैंने एक जैकेट भी डाला है, जैकेट भी धूल सकते लेकिन सिंगल सिंगल करके है, ठीक है, तो मैं पहले इसके पहले जो भी कप्रे डाले थे उसको निकालता हूँ, फिर आपको दिखा नहीं है कि साधी के बाद हाथ डालके रिंग वगएरा डूनते हैं, तो हम कपड़े ढूलेंगे बर्तन में, ठीक है, तो वही देख सीज़ेगे, और भारी-बारी कपड़े ले लेता है, सोची एक हास से वीडियो बना रहा हूँ, और एक हास से कपड़े भी धो रहा हूँ तो इसके लिए कमेंट और लाइक जरू करिएगा, लगता है, तो मारा कपड़ा इसके अंदर जा चुका है, और इसको अच्छे से से शेट करना होता है, एक हास से है, लेकिन सेट नहीं हो पायेगा, इस विसाब से जैसे मह करता हूँ, लेकिन ये मैंने कर दिया फिर भी कि तरीकसे अब मैं इसको सीधा एकदम जैसे मैंने बताया था उस तरीके से रख दोंगा और इसको वापिस से घुमाता हूँ ये तो यह जब उसको बैलेंस कर लेता है तो उससा आवाज करना बन कर देगा लेकिन आपको कोशिच यह करना है कि बिल्कुल सीरा रखे एक हाथ ता इसलिए मेरे से हो नहीं पा रहा था देखिए पानी जो था निकल जा रहा है अब मैंने इसको अन भी नहीं किया अब मैं इसको पानी जाना सुरू हो जाएगा मेरे एक गोल्डन रेट्रिवर भी है जो बदी है क्योंकि वीडियो बना रहा हूँ और दिश्ट अब करेगी तो बिल्कुल खुली रहती है और लेकिन कोई बात नहीं है तो मैंने इसको चालू कर दिया है यहां पानी निकल ला है चल्रिक् अब यह देखिए मैंने जो जैकेट डाला था अकेले मदा एक दूं सिंगल डाला था उसको मैंने डाल दिया थोई जार पांच दस में चे गूमने के बाद पूरा पानी इसने सोक लिया है और देखिए पांच मिनिट का टाइमर बचा है और यह जो है फुरी दिल में बंद तक सूप गया होगा ठीक है आप अगर पहले बंद करना चाओ कर सकते हैं जैसे मैंने किया है अभी देखिए यह मैंने जैसी इसको खोला तब जाकर बेट लगा है तो सेफ्टी का इसमें पूरा ख्याल रखा गया है अब हम इसको यह साइड में रखते हैं और यह देखिए पूरा साफ हो चुका है ठीक है इसको भी मैं यहां रख देता हूं और मेरा गमच्छा तो बस यह था और यह जो है अब इसकी यह में बहुत लोगों का होता होगा कि जैकेट ढूलना रहता है तो यह जैकेट को क्या करना है आपको ऐसे उठाना है ठीक है और धीमे धीमे कर यहोरु करें कि यहां पिन लाना है बहुत भारी नहीं हो जाकता है और एक हसे दो भाही है क्यों कि ऑक ठो हूती है है जैकेट इसका जड़ में पूरा पानी 25 यह को पुरी बहुत बाई बाई भारी व गयो है आपको वीडियो में तो समन् psychologicallyunde में बहुत पानी नहीं है लेकि अब यह सीधा सीधा इसे रखना है इसमें एक चीज का ध्यान बस रखना है कि इसको थोड़ी दे चला के रख दीजिए क्यों क्योंकि इसमें जो पानी है न वह बहुत बहुत हाई मातरा में है यहां से निकल जान दीजिए ठीक है यह देखिए बहुत तेज मैंने अभी नल फानी निकलना है इसलिए मैं कह रहा था कि यह ओवर लोड़ से बचा देगा आप देख सकते हैं कितना ज्याना पानी निकलना है और कितना लेवल कम कर दिया इसमें तो इस बात को समझ रहूंगे मैं क्या बोलना चाहता हूं और क्यों मैंने एक ड़ला था तो यह किस लिए अब दो सब्सक्राइब आता है। दुसरा जैकेट भी लेके आ रहा हूं। नेक्सट जो मैं डालूँगा इसमें वह स्वासिंग मसीन में तो यह मेरा जूता। यह इसको भी धुल देता है। लेकिन तब तक मै ये बता दूँ ये क्रीन जो है ये किस काम का है दोस्तोir जिए कि पानी में गंदगी जमती है जो इसको निकालने के लिए लुक्तिता हम कैई तो इसको क्या करना होता है ये पानी फिल्टर करा करना भी को बाहर फ़ेकता और इसको अच्छे से ढूल देना है और वापिस से इसको बस अंदल लगा देना अभी गदगी है निक्री में इसको इज़ यूस करता हूं साफ Uhr कर देता हूं और वापस से सको ऐसे प्यस कर के लगा दिना है थेक्ए तो बास चंपना होता है पहल कि आज नहीं लग रहाống कि नाउ है इसको आपको नहीं मिलेगा तो यह जो है इसमें इसी टाइप का एक जैकेट है सूख रहा है जो की लगबग लगबग सूख गया होगा हम इसको आफ करते हैं और इतना सारा पानी उसने सोका था देखिए का क्या रिजल्ट आता आपके सामने ठीक और मौसम का हाल वापिस से बरबा समता म nih 74 अब यह देखिए इतना पानी सोका था इसमें और इह कितना सूक गया है ठीक है यह है इस वार्शिंग मेशीन की कौलिटिय इसलिए मैंने इस वासिंग मसीन को प्रिफर किया था बहुत बहुत बढ़िया वासिंग मसीन है अब वही सेम चीज इधर उठा के यहां डालना है लेकिन मैं इस वेडियो में दो बार इतना नहीं उठाऊंगा बहुत कसराथ हो गई है फिर भी कुछिस करके देखते हैं अचा इसमें जो जूता है वो जब धुला जाता है उसमें एक चीज पहले आपको ध्यार नखना चाहिए कि गोवर वगेरा लगा हो ना दोस्तो तो पहले साफ कलिएगा मैं बहुता फिरता नहीं हो अभी बस मेरा एक व्लॉप चैनल है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ह तो वही वही गया हूँ तो देखना हो तो देख सकते हैं आयोद्या जाने वाला हूँ अगले व्लॉग में तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है देख लिएगा ठीक है इसको वापिस से गुमा दे रहा हूँ और पानी निकलना पहले से शुरू हो गया है अब बारी है इनकी इनको सिंपल सा उठाके उल्टा करके हमें टाल देना है ठीक है यह से करके आपको डालना होता है और हम पानी ओन कर लेते हैं और यहां के तरफ कर लेते हैं और इसको नॉर्मल करना होगा ठीक है लेकिन एक बात का ध्यान रखे है जूता जो हो किसी अच्छे ब्रैंड का हो क्योंकि अगर खराब ब्रैंड का हुआ या लो पल्टी गाला सूज हुआ तो वो वास्ट करने पर खराब हो जाता है मेरा यह जूता मैं तीसरा साले यह लगातार पहन रहा हूं लेकिन अभी त पानी इसमें बनने देते हैं और यह तो अपना सूख रहा होगा अंदर यह अंदर क्योंकि उसने जो पानी सोका था जो निकाल लिया है तो मैं इसको यह ट्रंसवर कर देता हूं तो यहां पर जैकेट जा रहा होगा बाती इस वीडियो में और ज्यादा कुछ है नहीं दिक्कत में आई पानी निकालने के लिए यह बटन दवाई निए देंगे इसको यहां ट्रें कर तो यह पानी निकल ला है वहแत जुँआ चुवा इसमें आता नहीं है, क्योंकि चुवे की जो यह दिया गया है, वो इसी ले दिया गया है, ठीक है, प्रोटेक्शन है, पात साल की मोटर की वराइंटी है, और बहुत ही बढ़िया है, अभी भी अगर आप इसको पर्चेस करना चाहते हैं, लिंक डेस्क्रिप्शन में है, चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजे, बेल आइकन बटन जरू कर लिजे, और कमेंट जरू कर ये क्या देखने को मिला, और हाँ, यह जो शूज है, इसको जिस तरीके से मैंने जिस एंगल पर रखा है, उसी एंगल पर इस पर भी रखना है, और वाटर चालू करके भ इसकाल देना है, ठीक है, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने नहीं जिया, लेकिन आप कमेंट करोगा तो हम इसमें वास करते भी दिखाएंगा, मिलते अगली वीडियो में जैहिन बंदे मातर हम,